जय हिंद दोस्तों SSC GD constable 2023 का जो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा उसका admit card release कर दिया है एसएससी ने पूरे देश में। तो अभी admit card release हो गया है, क्या करे क्या ना करे, इसके बाद बात करेंगे। ये जो अंतिम आठ नौ दिन बचा है, इस आठ नौ दिन में ऐसा क्या करे ताकि आपका एग्जाम जो है क्लियर हो जाए, आप पास हो जाए और सिलेक्शन आपका हो जाए इसी साल। और बात करूंगा, बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर दोस्तों का ये भी कहना है कि सर मेरा एग्जाम सेंटर मेरा होम सिटी में नहीं हुआ है, किसी दूसरे सिटी में हो गया है, तो मैं क्या करूं, उस विषय में भी बात करूंगा। और बात करूंगा ये जो एग्जाम के दिन आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, इस विषय में भी पूरा बात करूंगा। ठीक है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और ये Tagda Fauji channel को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ। थोड़ा मोटिवेट करने का कोशिश करूंगा आप सभी को, मैं कोशिश थोड़ा मोटिवेट करने के थोड़ा मोटिवेट करने का कोशिश करूंगा आप सभी को, ताकि आपका एग्जाम जो है क्लियर हो जाए और वर्दी इसी साल आपका लग जाए आपके सीने पे। ठीक है दोस्तों, तो आइए बात करते हैं। एसएससी ने कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन का admit card पूरे भारत में रिलीज कर दिया है और, और एसएससी ने अपना अपना रीजनल वेबसाइट में admit card release कर दिया है। आप लोग अपना अपना रीजनल वेबसाइट में जाके आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड देके अपना admit card download कर लीजिएगा। मोबाइल पे आप पीडीएफ फाइल भी रखिए और मैं चाहता हूँ कि चार चार पाँच पाँच कॉपी इसका प्रिंट आउट निकल के रख दीजिएगा, ये बाद में बहुत काम आएगा। ठीक है दोस्तों, ये नहीं कि बस एग्जाम के लिए एक ही कॉपी रखना है प्रिंट, नहीं, आप जिस दिन एग्जाम सेंटर में जाएंगे उस दिन दो तीन कॉपी साथ में रखिएगा दोस्तों। ठीक है, ये बाद में काम आएगा। और मोबाइल पे सॉफ्ट कॉपी तो रखना ही रखना है, आगे बहुत काम आएगा। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं ये जो अंतिम आठ नौ दिन बचा है इसमें क्या करें। देखो मैं बोलता हूँ कि ये जो आठ नौ दिन है उसमें पढ़ाई कमज़ोर मत करना है, पढ़ाई लगातार करना है और ज़्यादा मेहनत करना है। ठीक है दोस्तों, ये नहीं कि अंतिम समय आ गया है अभी सब तो मैं रिवीजन कर ही लिया, सब पूरा सिलेबस कवर कर लिया, अभी क्या पढ़ना है, नहीं, ऐसा गलती मत करना दोस्तों। अभी इस अंतिम समय में जो भी पढ़ाई करेंगे ना वो ज़्यादा याद रहेगा। ठीक है दोस्तों, और बहुत सारे दोस्तों का कहना है कि ये जो लास्ट टाइम बचा है बहुत घबराहट जैसा हो रहा है, ठीक है, टेंशन हो रहा है, मैं एग्ज़ाम में पास होऊंगा कि नहीं होऊंगा। देखो टेंशन आना आम बात है, घबराहट आना आम बात है, मेरा भी हुआ था, ठीक है, लेकिन इस समय घबराहट नहीं रखना है, टेंशन नहीं रखना है। ये घबराहट और टेंशन आपको जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा उसमें बहुत दिक्कत पैदा करेगा। तो अभी एकदम टेंशन नहीं रहना है, एकदम टेंशन फ्री होके आराम से एग्जाम देने का है। ठीक है दोस्तों, और ये समय आपको और ज़्यादा मेहनत करना है और ज़्यादा पढ़ाई करना है, पढ़ाई छोड़ना नहीं है दोस्तों। अभी ये जो लास्ट हफ्ता बचा है तो पढ़ाई एकदम छोड़ना नहीं है।
जो जो मेरे दोस्त लोग बढ़िया से बढ़िया पढ़ाई किए हो, उनका टेंशन आना, घबराहट आना वो आम बात है। उनको डाउट रहता है कि कि मैं इस साल सिलेक्शन होगा कि नहीं, मेरा एग्ज़ाम क्लियर होगा कि नहीं। देखो ये आम बात है, मेरा भी ऐसा टेंशन हुआ था, घबराहट हुआ था, लेकिन ये घबराहट रखना नहीं है, टेंशन रखना नहीं है दोस्तों। आप पढ़ाई किए हो ना, मेहनत किए हो तो मेहनत रंग लाएगा दोस्तों, ठीक है। और जो जो मेरे दोस्तों पढ़ाई नहीं किया है, ठीक है, उनका तो टेंशन ही नहीं है, घबराहट ही नहीं। घबराहट आना आम बात है, घबराहट आएगा, ठीक है दोस्तों, उसको पार कर लेना है, ठीक है। तभी आप जो है एग्ज़ाम में जाके आराम से टेंशन फ्री होके एग्ज़ाम दे सकते हो, ठीक है। तो अभी देखिए, बहुत सारे दोस्तों का ये भी कहना है कि जो मेरा एग्ज़ाम सिटी है, मेरा होम सिटी से दूसरे सिटी में आ गया है, मेरा होम सिटी में नहीं हुआ है। देखो ये स्वाभाविक है। देखो आपका यदि दूसरे सिटी में आपका एग्ज़ाम सेंटर होता है तो मैं तो यही बोलूँगा कि आप एक दिन पहले ही उस सिटी में चले जाइएगा। उधर आप आराम से एक रूम लेके बढ़िया से खाना वाना खा के अच्छे से अच्छे नींद लीजिए, ठीक है। इसके बाद अगले दिन सुबह फ्रेश माइंड लेके आप एग्ज़ाम देने जाइए, ठीक है। कंजूसी मत कीजिए, ठीक है। मैं यही बोलूँगा कि आप एक दिन पहले ही चले जाइए उस सिटी में, उस सिटी में जाके आराम से रूम वूम लेके आराम से खाना वाना खाइए, ठीक है। अच्छे से अच्छे नींद लीजिए, तभी आपका अगले दिन एग्ज़ाम जो है बढ़िया जाएगा, ठीक है। तो अभी आप admit card download करके अभी डिसाइड कर लीजिए आपका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ हुआ है, और उस हिसाब से आपको प्लानिंग भी करना है कि मेरे को एक दिन पहले जाना है या फिर मेरे को सुबह जाना है, ठीक है, ये भी देखना है। तो अभी देखिए एग्ज़ाम सेंटर में आप दो तीन admit card ले लीजिएगा, ठीक है। ये नहीं कि एक कॉपी admit card लेना है, नहीं, दो तीन पेपर प्रिंट कॉपी ले लेना है, पेन ले लीजिएगा, मोबाइल ले लीजिएगा, लेकिन वो अलाउ नहीं करेगा, लेकिन वो रखना है साथ में, पैसा वैसा ले लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। हाँ, मोबाइल ले लीजिएगा, पैसा रखिएगा साथ में। और मैं बता देता हूँ कि एग्ज़ाम सेंटर में जब जाएंगे, बस ये admit card चाहिए, एक admit card, लेकिन साथ में दो तीन कॉपी रख देना है, ठीक है। अभी देखिए जिन जिन का एग्ज़ाम 20 फरवरी के बाद है, जैसे कि 21, 22, 23, 25 ऐसे मार्च के 5-10 तारीख का है, तो उनका तो और बल्ले बल्ले है। कैसे मैं बताता हूँ, देखिए जिनका एग्ज़ाम 20 फरवरी को है, शिफ्ट वाइज एग्ज़ाम होगा, किसी का 10 बजे, किसी का 2 बजे ऐसे होगा। तो अभी देखिए जिनका फरवरी 25 तारीख को है, मार्च को है, वो एक अंदाज़ा लगा सकता है 20 फरवरी का question देख के, वो एक अंदाज़ा लगा सकता है कि कैसा question आ रहा है, ठीक है। तो बहुत बड़ा फ़ायदा होगा जिनका 21, 22, 25, ठीक है, मार्च को एग्ज़ाम है, उनका बहुत ही फ़ायदा होगा। आप वो वाला जो एग्ज़ाम है हो रखा है 20 तारीख को, 21 तारीख को, वो भी फॉलो कीजिएगा कि किस पैटर्न से आ रहा है एग्ज़ाम, ठीक है, ये फॉलो कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए जिनका लास्ट में जो एग्ज़ाम है उनका तो बढ़िया है, ठीक है। अभी देखिए एसएससी ने अभी तो इस साल बढ़िया हुआ है कि 13 लैंग्वेज में एग्ज़ाम हो रहा है, अपना अपना रीजनल लैंग्वेज पहले तो होता था क्या, हिंदी और इंग्लिश में होता था, लेकिन अभी बंगाली, आसामीज, पंजाबी, कोंकणी, ऐसे बहुत सारी उड़िया लैंग्वेज, बहुत सारे लैंग्वेज जो ऐड किया है, तो आप लोगों को फ़ायदा होगा। आप अपना रीजनल लैंग्वेज चूज़ करके आप आराम से एग्ज़ाम दे सकते हो, ठीक है। तो एग्ज़ाम के दिन मैं ये बोलूँगा कि एक दिन पहले चले जाइएगा, नहीं तो आप अपने हिसाब से पहुँच जाइएगा। मतलब आपको एक डेढ़ घंटा पहले आपको एग्ज़ाम सेंटर में होना चाहिए। और कुछ भी सामान भूलिए मत, आप admit card ले लीजिएगा, ठीक है, पेन ले लीजिएगा, ठीक है, आपका मोबाइल, पैसा सब ले लीजिएगा। और एग्ज़ाम सेंटर में जब जाएंगे तब अपना बैग को जो है संभाल के रखिएगा, वो तो उधर सिक्योरिटी रहेगा, लेकिन फिर भी आप अपना हिसाब से संभाल के रखिएगा, ठीक है दोस्तों। अभी देखिए इस अंतिम समय में कोई घबराहट नहीं, आराम से आप एग्ज़ाम दीजिए, टेंशन फ्री होकर एग्ज़ाम दीजिए, आराम से इस साल सिलेक्शन हो जाएगा, पक्का हो जाएगा। जे जो जो मेरे दोस्त लोग अच्छे से अच्छे पढ़ाई किए हो, सिलेक्शन इस बार पक्का आपको फिजिकल के लिए बुलाएगा दोस्तों, ठीक है। टेंशन नहीं रखना, घबराहट नहीं रखना है, आराम से एग्ज़ाम दीजिए, फ्री माइंड एकदम एग्ज़ाम दीजिए। अभी अंतिम समय में बहुत ज़्यादा पढ़ाई किए, बहुत ज़्यादा पढ़ाई कीजिए। अभी जो पढ़ाई करेंगे ना वही एग्ज़ाम के टाइम आपको ज़्यादा याद रहेगा, ठीक है दोस्तों। अभी ठीक है, अभी देखिए, अभी जीके को कवर करना है, जीके ज़्यादातर पढ़ना है, रीजनिंग देखना है, ठीक है, और मैथ को भी सोल्यूशन करना है इसका, ठीक है। अभी जीके पढ़ेंगे तो और रास्ता क्लियर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और देखिए अभी जो ये लास्ट टाइम है, अभी यदि नहीं पढ़ेंगे तो हालात ख़राब हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो अभी पढ़ना है, अभी पढ़ेंगे तो एग्ज़ाम सेंटर में ज़्यादा याद रहेगा, ठीक है। तो आप यदि फ्री माइंड होके एग्ज़ाम देंगे तो आपका स्कोर हंड्रेड के ऊपर रहेगा दोस्तों। ये बात करते हैं, देखिए Negative मार्किंग से कैसे बचे। देखो मैं ये बोलूँगा, एग्ज़ाम सेंटर में जब आप बैठेंगे ना कंप्यूटर के पास, तब जो भी question आपको नहीं आ रहा है ना, एक दो मिनट चले जा रहे हैं, उसमें मत लगे रहिए, नेक्स्ट question में चले जाइए, ठीक है। ये नहीं कि मेरे को यही करना है इसके बाद जाऊँगा, नहीं भाई, इसी question पे यदि लगे रहोगे अगला बहुत सारे question जो है आपके हाथ से चला जाएगा। आप एक बार पूरा question को एक बार देख लीजिए, एक नंबर आता है तो इसको क्लिक कर दीजिए, दो नंबर आता है क्लिक कर दीजिए, तीन नंबर नहीं आता है छोड़ दीजिए, नेक्स्ट question जाइए। ऐसे नेक्स्ट नेक्स्ट करते करते 160 question को एक बार देख लीजिएगा दोस्तों, ठीक है, देख लीजिएगा। इसके बाद मान लीजिए 160 में से आपको 80 या फिर 100 में भी आ गया ना, तो 100 तो क्लिक हो ही गया, आप कंफर्म हो कि 100 हो ही जाएगा। इसके बाद जो जो question आपको डाउट लगा कि हाँ ये तो होना चाहिए, कोशिश करना है कि देने के लिए, तो मैं बोलता हूँ कि इस साल तो Negative मार्किंग है आठ बटा एक, ठीक है। तो, तो आठ question यदि गलत होगा तो एक मार्क काटा जाएगा। तो मैं बोलूँगा यही कि जो गलत हो सकता है, आपको लगता है कि हाँ मैं कंफर्म न्यू डाउट में हूँ, तो आंसर मत ही करिए। एकदम कॉन्फिडेंट है कि हाँ इसका आंसर यही होगा तो एकदम करना है इसको, ठीक है। और नेक्स्ट दबा के फिर करना है। डाउट में होगा तो मत करिए, क्योंकि Negative mark आपको नीचे ला सकते हैं, स्कोर कम कर सकते हैं। आप कोशिश ये करना कैटेगरी वाइज आप जिस भी स्टेट में हो, आप कोशिश ये करना कि 100, 110, 120 के ऊपर रखना है, ठीक है दोस्तों। और देखिए अच्छे से अच्छे एग्ज़ाम देंगे, पास बिल्कुल हो जाएंगे दोस्तों, बिल्कुल पास हो जाएंगे, आपको फिजिकल के लिए बुलाएगा। और अभी आप देखिए कि बस एक एग्ज़ाम और फिजिकल एग्ज़ाम, फिजिकल एग्ज़ाम में क्या है, बस पाँच किलोमीटर का रनिंग और कुछ नहीं। पाँच किलोमीटर का रनिंग वो भी चौबीस मिनट में ख़त्म करना है, तो आराम से हो जाएगा। अभी आप फोकस कीजिए, ये जो रिटन टेस्ट है उसके बारे में फोकस कीजिए, आराम से पास हो जाएंगे। और वर्दी आपके सीने पे होगा, बदन पे होगा आपका, ठीक है। तो वर्दी आपका इंतज़ार कर रहे हैं दोस्तों। अच्छे से अच्छे मेहनत कीजिए, टेंशन फ्री होकर एग्जाम दीजिए। बेस्ट ऑफ लक आप सबको, जो जो मेरे दोस्त लोग SSC GD constable का एग्जाम दे रहे हो, आप सबको बहुत बहुत विशेष बेस्ट लक। आप अच्छे से अच्छे एग्जाम दीजिए और हमारे पैरामिलिट्री में ज्वाइन कीजिए दोस्तों, फौजी बनिए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा और Tagda Fauji चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो पे। जय हिंद सबको।